नमस्कार मैं राजी मुंसल आप देख रही है हांसी के आवाज कहते हैं कि शादी एक ऐसा पवित्र बंधन होता है जो घ्रहस्ती बसाने के लिए साफ जन्मों का सम्मंध हमारे शास्त्रों में मताबिक माना जाता है अगर कोई बच्चा गिरो का शिकार होता है और एक रात की दुलन उसे ठक कर लाखो रुपिया ले जाती है तो ऐसे गिरो का परदा फास करना पुलिस का भी काम है और हमारा भी ये कर्तवे बनता है कि गिरो से स्तर्क रहें नजाने कितने माया जाल के अंदर वे अपने ऐसे भोले भाले यूगों को फसाते है एक ऐसा ही पिडिक हमारे साथ बैठा है जिससे हम आप बीते भी जानेंगे ना जाने ऐसे गिरोन है कितने भोले भाले यूगों को अपने जाल में फसाया है और एक रात की दुलन बनकर लाखो रुपे ठक कर ले गए है मेरे साथ है संजीव जो की हासी के ही रहने वाले है संजीव मैं आप से जानूँगा एक रात की दुलन मैं किसी फिलम का नाम नहीं ले रहा हूँ एक गिरो का परदा फास करने के लिए और पुलिस वालों से भी ये गुजारिश करूँगा कि ऐसे गिरो पर नकेल कसे है संजीव मैं आप से जानूँगा कि आपके साथ क्या बीती और आपको कैसे शादी का जहासा दे कर वो लाखो रुपिया एक गिरो का सदस्य आप से ठक कर ले गया जी वो दिलबाग था जी दिलबाग मेरे पास आया बोला तरी सादी करा दूगा और मेरे से बोला भी तरी सादी हो जाएगी मेरे घर आया और मेरे माँ से बहला सादी हो जाएगी काफी दिनों से मेरे पीछे पड़ा ये दिलबाग कौन है कहा का रहने वाला है दिल बाग है जी उमरे के रहने वाड़े है जी और यह रहते हैं और यह सी साइकुल पर रहता है और यह मेरे को बोला चल तरही साधी करवाएंगे और तरही साधी हो जाएगी बोला इतने पैसे लगेंगे नुला मेला informative मैंने ने करानी फिर भी बावजूद यह मेरे घर, बीना फोन करे ही, आता रहा और मेरे पास फूटेज़ better रोज रोज आता रहा, मैं मना करता रहा इसको और पिर इसने, ना, मेरी, आप मना किया, पिर यह आपके माता अजी एसे भी बात करता रहा पिर यह मेरी माता के पास आया, मेरे घराब विवाद चल रहा था, यह मेरे माता के पास आया, बला इसकी साधी हो जाएगी, अच्छा हो जाएगा, मातो, फिर मेरी मानों ने पैसे दिये, कहीं से ने लाकर भी, आज पर कैसे भी इसको कटे कर गए, कितने रुपे की मांग की इसने एक लाग पचीस जार की मांग तो और बोला एक लाग पचीस जार कर सकते हैं Sono नी Do और इसनकी दिल्यारों का। लिवाँ ऊसने ठीज कर और शाद्यवाने कर लड़़िए घृप है सब्सक्राइब करता था मेरे कोट के सारा काम करवाने मेरे मंगल सुतर नूला अभी मेरे बुखार हुआ है अब ठक गए है और में घर जाते ही तेरी वाई फिर यह तो उस लड़की को आपके घर लेया है हमारे घर हम उनको दूलन मना कर मंगल सुतर पिरा कर मांगों संदूर मना कर मेरे घर लेया घर गड़ी वाले बहुँ अच्छा हो गया सारा रीती रिवास से हमने प्रोग्राम किया तो इतनी देर में ही मतलब मुर्कों बोला स्वागरात नहीं मनानी अगले दिन मनाया हमने खर्चा किया और इसने नहरात उरात वो दो गंटे में ही गायब हो गई और वो तक्ये लगाकर चली गई और मेरा फॉन लेगे तक्ये लगाकर चली गई तक्ये लगाकर बोले हम तो सोचे यह तक्ये के नीचे वही सूती होगी हमने से मेरे चाय का ट बुल्लन बन के आई थी तक कि ये लगा के वहां से परार हो गए मैं उनके घर जाते प्होन के तरह कभी उसके बच्छे प्षोन उठाते कभी उसकी ऐसे भूले है नहीं है कि मैं परेसान हो कर नाम से कर दिले मान रिपोर्ट कर दे took मुझे देवों गर कर आती है पुलिस बाड़े मेरे को नो बलते है तू लोगाही लेगे सुता तुभा करवाने हैं मेरे पास आया था मैं काफी जंगाइद के खारा हूं मेरी कोई सुनाई नहीं कर रहा हूं मेरे को मेरे पैसे दिलवाय जाए आगे किसी की सात ऐसा दोका ना हो मैं ऐसा चाहता हू किसी की साथ ऐसा धोगा ना हो मेरी माँ ने सिकायत करवा रखी है और दिलवाग खुला घूम रहा है कोई कारवाई ने करते अच्छा इस गिरों में आपको पता लगा हो क्योंकि आप तुम्हा गए थे कितने ऐसे सदसे हैं पांच सद्द सद्द दो इसहार के मिलवाए, ऐसे वहला, मैं उनको जानता है नहीं यहीं ले के आया था, एक यह ले के आया नुला चल चल मैं वहला, किसी आजी मुझेदाद में को ले लूआ, तो भी स्वास नहीं है, मेरे गाम का उमरे का, मैं इसको पकड़ के लिया हूँ पुलिस का पुलिस दिरासे देरिया में जाता है ये थे संजीव कुमार देखिए दुल्ला नहीं रात की एक पिक्चर आई थी और रातो रात फरार हो गई थी इस तरह से ये गिरो एक बहुत बड़ा गिरो है हम पुलिस के आला अधिकारियों से गुजारिश करते हैं कि इस से भोले भाले ये ध्यारी मजदूरी करता है और कोई ठगी बगी बिल्कुल नहीं करता है ध्यारी मजदूरी करता है और खेत में काम करता है और जिससे कहते हैं कि अपना भरन पोशन अपनी मा का भी करता है ग्रहस्ती बहसाने के लिए इसने दिल्बाग इसके घराता रहा इसकी मा को हिपनोटाइज किया और किस कदर इस से एक लाख पच्छिस हजार रुपे ठक कर ले गया और वो यही का रहने वाला है जिसकी दर्कास पुलिस के अंदर है नजाने ऐसा कितना बड़ा गिरोह है यह नेकसस है कि जैसे भोले भाले युवकों को शादी का जासा दे कर एक रात की दुलन बनकर फरार कर दी जाती है तो हम तो यही गुजारिश करेंगे कि अन्य भोले भाले युवक इस जासे में ना आकर और पुलिस से भी कहेंगे कि इस गिरोह पर नकेल कसे और शादी की पवितरता को खतम ना करें जिससे युवकों की जिन्दगी भी खराब ना हो और युवतियों को भी जिन्दगी ना खराब हो इस सडियंतर को इस गिरोह को बिल्कुल जड़ से उखाड़े ताकि यह ऐसा गिरोह जो बरबादी की तरफ ले जा रहा है युवकों को उससे बचा जासके मैं ऐस पे मेडम सही को जारिश करूँगा कि इस बच्चे की करवाई करें इस बच्चे की मा की जो शिकायत है उस पर करवाई करें और इस की चेन तक जाए कितनी लंबी चेन है और कितना बड़ा नेक्सस है देखते रहे हैं दुलन एक रात की किस तरह से हुर हो गई है